नमस्कार, अब हम लोग बात करेंगे non alcoholic fatty liver diseases के बारे में। हम जानने की कोशिश करेंगे कि non alcoholic fatty liver diseases क्यों होती हैं, कैसे होती हैं। इसे शॉर्ट फॉर्म में N A F L D भी कहा जाता है। इसे शॉर्टकट में N A F L D भी कहा जाता है, non alcoholic fatty liver diseases. इसे एन ए एस एच के नाम से भी जाना जाता है, नॉन अल्कोहलिक स्टीटोहेपेटाइटिस, यानी नॉन अल्कोहलिक फैटी लीवर को हम स्टीटोहेपेटाइटिस कहते हैं। तो यहां पर आप देखेंगे इसके दो अलग-अलग नाम आते हैं, एन ए एफ एल डी या एन एस एच। आप इसके बारे में एक खास बात यह देखते हैं कि इसमें वो सारे फीचर्स नजर आएंगे, वो सारे फैट के डिपोजिशन नजर आएंगे जो अल्कोहलिक लिवर डिजीज में होना चाहिए। लेकिन अंतर इस बात का होता है कि यहां पर बिना अल्कोहल कंज्यूम किए वैसे फीचर्स आते हैं। तो सवाल यह बनता है कि ये फीचर्स किन लोगों में ज्यादातर, ज्यादातर देखने को मिलता है। तो एक बात यहां पर नजर आती है कि ये नॉन अल्कोहलिक होने के बावजूद भी फैटी लीवर कैसे हुआ। तो इसमें देखने को मिलता है कि अगर फैट का मेटाबॉलिज्म प्रॉपर ना हो पाए तो कुछ ऐसी स्पेसिफिक कंडीशंस में, जैसे कि डायबिटीज मेलेटस की कंडीशन में, ओबेसिटी के कंडीशन में, डिसलिपिडीमिया की कंडीशन में फैटी लीवर की कंडीशंस ज्यादा तौर पर डेवलप होती हैं। वो सारे फीचर्स नजर आते हैं जो आमतौर पर फैट में, अल्कोहलिक फैटी लीवर डिजीजेज में होते हैं। पैटर्न भी लगभग वैसा ही होता है, सेंट्रीलोबुलर। आप देखेंगे जोन थ्री इसमें सबसे ज्यादा इन्वॉल्व होता है। जोन थ्री यानी सेंट्रल वेन के आसपास का हिस्सा इसमें सबसे ज्यादा इन्वॉल्व होता है। ये मेटाबॉलिक कॉजेज की वजह से ये होता है। इसमें भी आप देखेंगे पैथोलॉजी का जो बेसिस है वो स्टीटोसिस है, फैट का डिपोजिशन सेल के भीतर। और आप देखेंगे कि ये आमतौर पर इसकी कंडीशंस डायग्नोसिस बनाने के लिए माना जाता है कि फैट का अल्कोहल का कंजम्पशन या तो नहीं है या फिर बहुत कम है। अगर कोई पर्सन ना के बराबर या बहुत कम कभी-कभी ले रहे हों, जैसे वीकली सॉरी पर डे अगर 20 ग्राम पर डे से कम अगर अल्कोहल लिया जा रहा है, उसके बावजूद भी इस तरीके के फैटी चेंजेस हो रहे हैं, तो फिर हम non alcoholic fatty liver disease मानते हैं। इसमें पैथोलॉजी, पैथोलॉजिकल जो चेंजेस नजर आने लगते हैं जब मोर देन 5% हेपेटोसाइट्स इन्वॉल्व हो जाते हैं। आपको इससे पहले जब हम अल्कोहल की बात कर रहे थे तो अल्कोहलिक फैटी लीवर में माना जाता है कि मैंने आपको बताया था शुरुआती कुछ स्टेजेस अल्कोहल वाले मामले में रिवर्सिबल होते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि वाइन को अगर रेगुलर ना लिया जाए, बीच-बीच में रुक रुक करके लिया जाए, तो अल्कोहल को रुक रुक करके लेने पर होता क्या है कि आ, कुछ मामलों में जो चेंजेस आते हैं, जो डैमेज होते हैं लीवर सेल्स, वो वापस रीजनरेट हो जाते हैं। इसीलिए वाइन को रेगुलर नहीं लेना चाहिए। तो वो तो बात वहां पर हो गई जो हमने पिछले डिस्कस किए थे कि रिवर्सिबल चेंजेस स्टेज वन और स्टेज टू तक था। यहां पर मैं आपको बता रहा हूं कि यहां पर एक्सट्रीम लेवल पर डैमेज आगे बढ़ जाएगा, यहाँ पर भी सिरोसिस के चेंजेस होने शुरू हो जाएंगे। फैटी लीवर के बाद सिरोटिक चेंजेस होने शुरू हो जाएंगे जब more than five percent liver cells में ये फैट का डिपोजिशन शुरू हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। यहाँ पर भी आ, आ, मैंने आपको बताया है, आप पिछले लेक्चर को ज़रूर देखिएगा, उसमें चर्चा हुआ है कि पहले यहाँ पर आ, फैट का डिपोजिशन होगा लीवर सेल्स में, फैटी लीवर की कंडीशंस होंगी, उसके बाद इन्फ्लेमेशन की कंडीशन होती है। तो वहां पर न्यूट्रोफिल्स का इन्फिल्ट्रेशन था, यहां पर मोनोन्यूक्लियर सेल्स का इन्फिल्ट्रेशन होता है। आप समझ सकते हैं दोनों के बीच में डिफरेंस। यहां पर मोनोन्यूक्लियर सेल्स इन्फ्लेमेशन के दौरान प्रीडोमिनेंट होते हैं। आप पिछले लेक्चर को जब देखेंगे तभी ये समझ पाएंगे ये स्टेजेस कैसे आगे बढ़ रहे हैं। पहले क्या होता है, स्टीएटोसिस। स्टीएटोसिस का मतलब क्या हुआ, या स्टीएटोहेपेटाइटिस, स्टीएटोसिस का मतलब फैटी चेंजेस। उसके बाद मोनोन्यूक्लियर सेल्स जब आने लगेंगे तो इन्फ्लेमेटरी चेंजेस होंगे और इसके बाद सिरोसिस का स्टेज डेवलप हो जाएगा। तो यहां पर आप देखेंगे मैलोरी डंक बॉडीज यहां पर भी मिलती हैं, लेकिन वो लेस प्रोमिनेंट होती हैं, वो लेस प्रोमिनेंट होंगी, लेकिन यहां पर मोनोन्यूक्लियर सेल्स पाए जाते हैं। अब एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। ये non alcoholic fatty liver diseases ऐसे लोगों में देखी गई हैं जिनमें अल्कोहल का कंजम्पशन या तो ना के बराबर होता है, no history of alcohol intake, या फिर बहुत कम 20 ग्राम पर डे से कम हो रहा हो। ये मेटाबॉलिक सिंड्रोम से एसोसिएटेड है जिसमें हाइपर लिपिड की मात्रा यानी डिसलिपिडीमिया अगर हो, ओबेसिटी हो या टाइप टू डायबिटीज मेलेटस हो, तो उस कंडीशन में ये प्रॉब्लम ज्यादा तौर पर देखी जाती है। यहां पर स्टीएटोसिस यानी धीरे धीरे पैथोलॉजिकल चेंजेस शुरू हो जाते हैं जब मोर देन फाइव परसेंट से ज्यादा लीवर सेल्स इसमें इन्वॉल्व होने लगती हैं। यहां पर आप देखेंगे कि आगे चल करके माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन में अल्कोहलिक जो लीवर फैटी लीवर डिजीज के जैसे ही पैटर्न यहां पर देखने को मिलते हैं, लेकिन दो अंतर होगा। जब हेपेटाइटिस के फीचर्स आएंगे तो उस समय मोनोन्यूक्लियर सेल्स ज्यादा पाए जाते हैं, यहां पर मोनोन्यूक्लियर सेल्स ज्यादा प्रीडोमिनेंट होते हैं। यहां पर मैलोरी डंक बॉडीज पाई जाती हैं, लेकिन उतनी संख्या में नहीं जितना अल्कोहलिक फैटी लीवर डिजीजेस में देखने को मिलते हैं, तो उससे अंतर है यहां पर। अब बात करें रिस्क फैक्टर की यहां पर, तो ये जो non alcoholic fatty liver disease है ये हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा के लिए रिस्क फैक्टर है। इसको पिछले लेक्चर में हमने एक इमेज में दिखाया भी था। लिवर सिरोसिस के बाद आगे चलकर के खतरा हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा का बढ़ जाता है, और वो भी जब non alcoholic fatty liver diseases हो तो। तो इसके बाद हम चर्चा करेंगे अलग टॉपिक पर, एक नए टॉपिक पर बात करेंगे। हम समझने की कोशिश करेंगे लिपोफुस्चिन डिपोजिशन के बारे में।
खैर, ये पॉइंट ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। बेसिक पॉइंट यही था कि हमारा जो डिफरेंस होता है फैटी लीवर डिजीज और non, sorry, alcoholic fatty liver disease और non alcoholic fatty liver disease, उसको समझना ज्यादा जरूरी था। अब हम चर्चा करेंगे indian chilhood CIRRHOSIS के बारे में। ये कंडीशन क्यों डेवलप होता है? एक्चुअली ये इडियोपैथिक कंडीशन है और ये आमतौर पर थ्री, सिक्स मंथ से लेकर के सिक्स ईयर के, सिक्स मंथ से लेकर के थ्री इयर्स के बच्चों में, खासतौर पर इंडियन हिंदूज में सबसे ज्यादा देखने को मिलता है। वैसे ओवरऑल कहा जाए ये स्पेसिफिक कंडीशन है जो इंडियन हिंदूज में देखने को मिलता है। अगर इंडिया में मोस्ट कॉमन कॉज को कहा जाए ओवरऑल चाइल्ड, चाइल्ड में सिरोसिस के सबसे बड़े कारणों के बारे में, तो विल्सन डिजीज होता है। लेकिन इसकी कंडीशंस जो indian chilhood CIRRHOSIS की बात की जाती है, ये सिक्स मंथ से थ्री इयर्स के बच्चों में देखने को मिलता है। सिक्स मंथ से लेकर के थ्री इयर्स के बच्चों में ये कंडीशन देखने को मिलती है। इसकी क्या पैथोजेनेसिस की बेसिस क्या होती है, ये इडियोपैथिक है, लेकिन ये देखा गया ये Hindu rural area, Hindu, Hindus family में, रूरल एरियाज के हिंदूज फैमिली में ये ज्यादा तौर पर देखने को मिलता है। माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन के दौरान वो सारी चीजें देखने को मिलेंगी जो अल्कोहलिक सिरोसिस में होती है। लेकिन खास बात यहां है कि ये यहां पर फैटी लीवर जो चेंजेस होते हैं, फैटी लीवर जो स्टेजेस हैं, वो यहां पर देखने को नहीं मिलता है। तो यहां पर आप देखेंगे अल्कोहलिक सिरोसिस जैसे ही सारे सिम्टम्स होंगे, लेकिन स्टीटोसिस के जो फीचर्स हैं, जो स्टेजेस हैं, वो यहां पर नहीं नजर आते हैं। तो अल्टीमेटली हमारा कॉन्सेप्ट जो अंतर है उसको भी समझने का होना चाहिए। cardiac CIRRHOSIS की बात करें तो आप यहां पर जान लें, cardiac CIRRHOSIS जो, अ, यहां पर, अ, फाइब्रोसिस लीवर में होती है, उसका कारण लीवर, अ, लीवर में का, अ, फाइब्रोसिस का कारण cardiac पैथोलॉजी की वजह से होता है। इसका कारण हार्ट में छुपा हुआ है। हार्ट में तमाम ऐसी, अ, पैथोलॉजिकल कंडीशंस जैसे, अ, आप ट्राइकस्पिड रिगर्गिटेशन या फिर कंस्ट्रक्टिव पेरिकार्डाइटिस की वजह से जब, या फिर कॉर पाल-, अ, पल्मोनल की वजह से जब बैकफ्लो पड़ता है, तो आप यहां पर देखेंगे कि cardiac रीजन की वजह से यहां पर सिरोसिस होते हुए देखा जाता है। तो आप इमेजिन करें कि जब बैकफ्लो होगा, बैकफ्लो होगा तो सीधी सी बात है, अ, यहां पर आप समझ सकते हैं इंफीरियर वेना केवा है, इंफीरियर वेना केवा से होते हुए ये कहीं ना कहीं लीवर तक इसका इफेक्ट पड़ता है। और अगर राइट साइड का हार्ट सही से फंक्शन नहीं कर पा रहा है किसी भी वजह से, चाहे वो को कॉर पल्मोनेल की कंडीशन हो या ट्राइकस्पिड रिगर्गिटेशन की कंडीशन हो या फिर कंस्ट्रक्टिव पेरिकार्डाइटिस की कंडीशन हो, इन सारी चीजों को आप जानते होंगे, इसलिए मैं इस पर डिटेल नहीं जा रहा हूं। अल्टीमेटली क्या होता है, बैक फ्लो आता है। बैक फ्लो की वजह से धीरे धीरे ब्लड का प्रेशर बढ़ता है, लीवर से ऊपर जो ब्लड जाना चाहिए वो बैक फ्लो की वजह से यहीं पर इकट्ठा होने लगता है। तो होगा क्या, यहां पर cardiac कॉजेज की वजह से सिरोसिस, लीवर में सिरोसिस होने लगेगी। और आप जानते हैं कि यहां पर जो ब्लड कलेक्ट होता है रियल में, जो नेचुरल ऊपर की ओर जाना चाहिए वो सेंट्रल वेन के रास्ते से गुजरता है। तो जाहिर सी बात है जब बैक प्रेशर आएगा तो वो भी सेंट्रल वेन के ही आसपास के हिस्से में पड़ेगा। तो सेंट्रल वेन के हिस्से में जब इस तरीके के प्रेशर, ब्लड का प्रेशर होगा तो समझ सकते हैं कि सेंट्रल वेन के आसपास के हिस्से में नेक्रोसिस शुरू होगी और वहीं से फाइब्रोसिस स्टार्ट होगा। तो यहां पर आपको समझना होगा, हिपैटिक जो वेन है उसका, उसमें ब्लड की स्टेसिस की वजह से यहां पर आप देखेंगे सेंट्रल वेन अल्टीमेटली प्रभावित होता है। सेंट्रल वेन के आसपास में ब्लड की स्टेसिस होने की वजह से यहां पर पैथोलॉजिकल जो चेंजेस होंगे, हिपैटोसाइट्स की डेथ होगी और उसके बाद फाइब्रोसिस होता है। कारण क्या मैंने आपको बताया, मैंने बताया राइट वेंट्रिकुलर फेल्योर, जिसमें ट्राइकस्पिड रिगर्गिटेशन हो सकता है इसका कारण, इसका कारण कंस्ट्रक्टिव पेरिकार्डाइटिस हो सकता है और पल्मोनेल भी इसका कारण हो सकता है। कंस्ट्रक्टिव पेरिकार्डाइटिस में आप जानते हैं ना, कंस्ट्रक्ट हो गया है, इसकी वॉल कंस्ट्रक्ट हो गई है, तो इसकी वजह से क्या होगा, हार्ट को जितना एक्सपैंड कर सकता था उतना एक्सपैंड नहीं कर पा रहा है। तो होगा क्या, ब्लड यहां पर जितना डायस्टोल की कंडीशन में जितना यहां इकट्ठा हो सकता था वो हो नहीं पा रहा है, तो बैक फ्लो होने लगेगा और अल्टीमेटली सेंट्रल वेन पर इसका फर्क पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं यहां पर बैक फ्लो पड़ने लगा, जिसके बाद सेंट्रल वेन के आसपास के हिस्से में सेल्स डैमेज हुई, फिर फाइब्रोसिस स्टार्ट हुआ। तो हम लोगों ने cardiac cirrhosis के कारण को देखा। यहां पर देखने को क्या मिलेगा, उन सारी चीजों को अभी हम एक बार और रिवाइज करेंगे। फिर से एक बार देख लेते हैं indian chilhood CIRRHOSIS को। Most common cause of cirrhosis in India, overall देखा जाए चिल्ड्रन में most common cause of cirrhosis in children in India क्या क्या हो सकता है, विल्सन डिजीज होता है। अब एक बात और समझ लें कि ये uh, जो indian chilhood CIRRHOSIS आईसीसी, ये खास तौर पर हिंदू फैमिलीज में ऐसे बच्चों में जो सिक्स मंथ से थ्री इयर्स के बीच के हों उनमें ये ज्यादा तौर पर देखने को मिलता है। ये मिडिल क्लास हिंदूज में देखने वाली कंडीशंस हैं। रूरल एरियाज पर जो जिनकी लाइफ बेस्ड है उन लोगों में indian chilhood CIRRHOSIS देखने को मिलती है। माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन में देखा गया है कि ये मोस्ट कॉमन कॉज इसका इडियोपैथिक है और माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन में जब हम देखते हैं तो इसमें वो सारी चेंजेस देखने को मिलते हैं जो अल्कोहलिक सिरोसिस में होनी चाहिए, लेकिन यहां पर स्टेटोसिस का जो स्टेज होता है फैटी लीवर चेंजेस वाले स्टेज यहाँ पर नहीं मिलेंगे। cardiac सिरोसिस मैंने अभी आपको समझाया है, ये राइट वेंट्रिकुलर फेल्योर की वजह से होता है। मैंने बताया इसमें कंडीशंस राइट वेंट्रिकुलर फेल्योर के साथ एसोसिएटेड, जैसे ट्राइकस्पिड रिगर्गिटेशन हो, कंस्ट्रक्टिव पेरिकार्डाइटिस हो, कॉर्ड पल्मोनेल, ये सारी कंडीशंस जो हैं होती हैं और इसके वजह से बैक फ्लो जब आता है तो सेंट्रल वेन का डायलेशन हो जाएगा और इसकी वजह से लीवर सेल की नेक्रोसिस हो जाएगी। तो होगा क्या, नेक्रोसिस होगी तो अल्टीमेटली क्या होगा, फाइब्रोसिस होगा, फाइब्रोसिस की वजह से सिरोसिस होगी, तो cardiac सिरोसिस ऐसे ही होता है। यहां पर इनिशियली नटमेग लीवर यहां पर देखने को मिलता है, उसके बाद आप देखेंगे cardiac सिरोसिस। क्यों? क्योंकि बैक फ्लो होने के बाद cardiac जो कॉजेस की वजह से लीवर हार्ड हो जाएगा, नटमेग लीवर जैसा नजर आने लगेगा और उसके बाद यहां पर cardiac सिरोसिस होने लगती है सेल्स के डैमेज होने के बाद।